हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Medical Dost और हमारे इस Medical Dost चैनल में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, नए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और जानते हैं उस वीडियो के बारे में सब कुछ। तो वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर कर दें और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो आज के वीडियो में एक बहुत ही पावरफुल कफ सिरप के बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे, जिसका नाम है दोस्तों Corex DX Syrup, जो कि फाइज़र कंपनी द्वारा इसे मार्केट में बेचा जाता है। ये आपको 100 एम एल और 60 एम एल के पैक में देखने को मिल जाता है, जिसकी कीमत की बात करें तो लगभग 100 या 110 रुपये में ये आपको मिल जाता है। और इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें डेक्सोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरफेनिरामाइन मैलिएट साल्ट देखने को मिलता है, जो कि एक बेहतरीन साल्ट है किसी तरह की ड्राई कफ की समस्या को ठीक करने के लिए। दोस्तों इसके पैक पे कुछ मेंशन किया गया है, जैसे कि ड्राई कफ, यानी कि ड्राई कफ की समस्या है तो उन कंडीशन में आप इस कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको वेट कफ यानी कि गीली खांसी की समस्या है तो उन कंडीशन में ये दवा काम नहीं करेगा। कोल्ड यानी कि अगर आपको सर्दी जुकाम लगता है, खांसी नहीं आ रही है, तब भी आप इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। सोर थ्रोट, अगर गले में किसी तरह की सूजन है, खुजलाहट है, गले में किसी तरह की एलर्जी है तो उन कंडीशन में भी आप इस Corex DX Syrup का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों इस पे कंपनी द्वारा मेंशन किया गया है कि ये, ये अल्कोहल फ्री है, कोडिन फ्री है, यानी कि इसका कोरेक्स जो टी सिरप आता है या कोरेक्स प्लेन आता है तो उसमें आपको कोडिन देखने को मिल जाता है, जो कि एक तरह का एल्कोहल है, एल्कोहल है। लेकिन Corex DX Syrup में आपको कोडिन देखने को नहीं मिलता, इसलिए कंपनी द्वारा इस पर साफ-साफ लिखा गया है कि ये अल्कोहल फ्री है और साथ ही कोडिन भी। तो Corex DX Syrup अपने नाम और गुण के कारण काफ़ी ज़्यादा मार्केट में बिकता है और जो अच्छे doctor हैं इसे प्रिस्क्राइब करना काफ़ी पसंद करते हैं। इसके यूजेस की बात करें तो अगर आपको बहुत ज़्यादा तेज़ सूखी खांसी आती है कि एक दो मिनट तक आप लगातार खांसते रह जाते हैं तो उन कंडीशन में इस कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर आपको आ, मौसम चेंज होने के बाद फ़ौरन सर्दी जुकाम हो जाता है या फिर खांसी आने लगती है, आप, आप दवा नहीं लेते तो उन कंडीशन में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर आपको हल्की फुल्की खांसी है लेकिन सर्दी के लक्षण काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि नाक का जाम होना, छींके आना या नाक से पानी बहना या गले में खराश लगना, खाते पीते समय गले में दर्द होना, हल्की फुल्की खिचखिच रहना यानी कि खांसी आना, तो उन कंडीशन में भी आप Corex DX Syrup का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों Corex DX Syrup बच्चे हों, बड़े हों, बुजुर्ग, सभी लोग इसका इस्तेमाल बेझिझक कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये एक एलोपैथिक ड्रग है, इसलिए इसको इस्तेमाल करने से पहले आप चाहें तो अपने नज़दीकी doctor से भी सलाह ले सकते हैं, उसके बाद इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये थे दोस्तों इसके कुछ मोटे मोटे फ़ायदे के बारे में। अब बात कर लेते हैं Corex DX Syrup क्या शुगर के पेशेंट ले सकते हैं या नहीं। दोस्तों इस पे कहीं इस तरह का कुछ मेंशन नहीं किया गया है कि ये शुगर फ्री है, इसलिए शुगर के पेशेंट इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर इस पर शुगर फ्री लिखा होता तो शुगर के पेशेंट जो है बेझिझक ले सकते हैं। अगर प्रेग्नेंट वोमेन है या मिल्क फीडिंग कराती वोमेन है तो उन तरह की वोमेन यानी कि महिलाएं लेना चाहती हैं तो एक बार अपने doctor से सलाह ले लें, उसके बाद ही इसका इस्तेमाल करें। नॉर्मल व्यक्ति इसे बेझिझक इस्तेमाल कर सकता है। तो ये थे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके डोज़ के बारे में। तो डोज़ की बात करें तो एडल्ट डोज़ जो है इसका टेन एम एल दिन भर में तीन बार लेना चाहिए, यानी कि सुबह में दस एम एल, दोपहर में दस एम एल और रात में दस एम एल। बच्चों में देना चाहते हैं तो जो बच्चे पाँच महीने से ऊपर और दस से बारह महीने के बच्चे हैं या फिर दो या तीन साल के करीब के हैं तो उसे ढाई से तीन एम एल दिन भर में तीन बार दे सकते हैं। यही बच्चा अगर चार साल से ऊपर है, आठ साल, नौ साल या दस साल के करीब का है तो उसे फाइव एम एल दिन भर में तीन बार दे सकते हैं। Side effect की बात करें तो दोस्तों इसका कुछ खास Side effect देखने को नहीं मिलता, लेकिन दोस्तों इसके पीने के बाद आपको सुस्ती लग सकती है, चक्कर आ सकता है, नींद ज़्यादा लग सकती है। तो इस तरह के कुछ हल्के फुल्के Side effect देखने को मिलते हैं, जो कि घबराने की बात नहीं है। आप इस दवा को जैसे ही बंद करते हैं आपकी इन तरह की समस्याएं ठीक हो जाती हैं। तो ये था दोस्तों Corex DX Syrup के बारे में सब कुछ। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।